और खबर dehradun से, जहां पर कांग्रेस विधानमंडल दल की बैठक शुरू हो गई है। नेता प्रतिपक्ष यशपाल आर्य की अध्यक्षता में बैठक हो रही है यशपाल आर्य के आवास पर। कांग्रेस के कई विधायक इसमें शामिल हैं। सरकार को घेरने की स्ट्रैटेजी पर विपक्षी विधायक काम कर रहे हैं, चर्चा हो रही है। प्रदेश के जनहित के मुद्दों पर चर्चा की जा रही है। नेता प्रतिपक्ष हैं यशपाल आर्य, जिनकी अध्यक्षता में बैठक शुरू हो चुकी है। उनके आवास पर बैठक हो रही है। तमाम कांग्रेस के विधायक मौजूद हैं। कल से शीतकालीन सत्र की शुरुआत हो रही है। ऐसे में कांग्रेस की क्या स्ट्रैटेजी रहती है, किन मुद्दों को लेकर, किन इश्यूज को लेकर सरकार को घेरना है, जनहित के मुद्दे कैसे उठाने हैं, इसको लेकर मंत्रणा कांग्रेस की। कांग्रेस विधानमंडल दल की बैठक नेता प्रतिपक्ष यशपाल आर्य के निवास पर। कांग्रेस के कई विधायक बैठक में शामिल हैं। शीतकालीन सत्र के लिए तैयारी कांग्रेस की। और नेता प्रतिपक्ष यशपाल आर्य की अध्यक्षता में बैठक शुरू हो चुकी है। कई मुद्दों को कांग्रेस उठाएगी, किन मुद्दों पर प्रखरता से कांग्रेस को अटैक करना है, इस पर मंत्रणा हो रही है। यशपाल आर्य नेता प्रतिपक्ष के आवास पर बैठक शुरू हो चुकी। कांग्रेस के कई इस समय विधायक वहां पर मौजूद हैं। कांग्रेस विधानमंडल दल की बैठक है ये। नेता प्रतिपक्ष यशपाल आर्य की अध्यक्षता में बैठक हो रही है। कई ज्वलंत मुद्दे हैं जिनसे जनता त्रस्त है, परेशान है। इन्हीं मुद्दों को उठाने का काम कांग्रेस करेगी शीतकालीन सत्र में। कैसे घेरना है सरकार को, क्या स्ट्रैटेजी होगी, इसी पर मंथन इस समय कांग्रेस में। नेता प्रतिपक्ष हैं यशपाल आर्य, उनके निवास स्थान पर उनकी अध्यक्षता में बैठक हो रही है कांग्रेस की अहम। कई मुद्दों को लेकर लगातार मुखर रही है कांग्रेस, आक्रामक रही है पिछले काफी दिनों से, जिसमें रोजगार है, महंगाई है, पलायन का मुद्दा है, यू के ट्रिपल एस सी का मामला है, उसके बाद अंकिता भंडारी केस है। इन तमाम मुद्दों को लेकर कांग्रेस स्ट्रैटेजी बना रही है, सरकार से सवाल पूछेगी, सरकार को घेरेगी। उपेंद्र राणा हमारे सहयोगी फोन लाइन पर। उपेंद्र, कल से शीतकालीन सत्र की शुरुआत होने जा रही है, उससे पहले कांग्रेस की स्ट्रैटेजी तैयार हो रही है नेता प्रतिपक्ष यशपाल आर्य के निवास स्थान पर।
देखिए पूजा, जिस प्रकार से कल विधानसभा में शीतकालीन सत्र का आयोजन हो रहा है, ऐसे में कांग्रेस भी पूरी तैयारी में जुटी हुई है, क्योंकि अब माना जा रहा है कि कल जब विधानसभा सत्र की शुरुआत होगी तो पूरे तल्ख तेवरों के साथ जो है पूरे हंगामेदार तरीके से जो है इसकी शुरुआत होने वाली है, क्योंकि कई सारे ऐसे मुद्दे हैं, प्रदेश के ज्वलंत मुद्दे हैं जिनके उठाने की कोशिश जो है विपक्ष जो है वो करता हुआ दिखाई देगा। क्योंकि आज जिस प्रकार से नेता प्रतिपक्ष के आवास पर जब बैठक हुई तो साफ तौर पर यह देखा जा रहा था कि विपक्ष का यह कहना था कि बेरोजगारी, यूके ट्रिपल एस सी का पेपर लीक मामला हो या अंकिता हत्याकांड मामला जो काफी चर्चित मामला जो है uttarakhand में चल रहा है, उसको लेकर जो है सरकार को घेरने की पूरी कोशिश जो है वो की जाएगी और इसको लेकर जो है हंगामा पूरी तरीके से जो है विधानसभा के सदन के अंदर और सदन के बाहर भी जो है पूरी तरीके से देखने को मिल सकता है। साथ ही जिस प्रकार से विधानसभा का बैकडोर भर्ती जो मामला है उसको लेकर भी यह माना जा रहा है कि कहीं ना कहीं विपक्ष जो है इस मामले को गंभीरता से उठाने की कोशिश कर सकता है। नियम तीन सौ दस के तहत जो है इस मामले को उठाएगा, उन तमाम मुद्दों को जो है ज्वलंत जो मुद्दे प्रदेश के हैं उन तमाम मुद्दों को उठाने की कोशिश करेगा। उसमें पूरी रणनीति विपक्ष ने बना दी बना दी है। हालांकि विपक्ष का यह भी कहना है कि जिस प्रकार से उनतीस नवंबर से पांच दिसंबर के बीच जो है सत्र का आयोजन किया गया है, ये काफी कम अवधि है, क्योंकि समय जो है विधायकों को नहीं मिलता है, क्योंकि कई सारी चर्चा होनी है, कई सारे ऐसे ज्वलंत मुद्दे हैं जिस पर चर्चा बहुत जरूरी है, उस पर चर्चा नहीं हो पाती है। ऐसे में समय अवधि जो है सत्र की बढ़ाई जाए, उसकी मांग भी लगातार वो आ, आ, सरकार से भी कर रही है और विधानसभा अध्यक्ष से भी सर्वदलीय बैठक में इस तरीके की मांग जो है विपक्ष की ओर से जो है नेता प्रतिपक्ष ने जो है उठाई थी। तो ऐसे में ये माना जा रहा है कि जो भी समय मिलेगा उस पर पूरी तरीके से सरकार को घेरने की कोशिश जो है वो की जाएगी। हालांकि चार बजे बिजनेस जो है वो सरकार लेकर आ रही है विधानसभा के पटल पर, जिस प्रकार से अनुपूरक बजट को रखेगी उस पर दूसरे दिन चर्चा होगी। तो यानी कि ऐसे में संशय ये भी बना हुआ है कि जब आप पहले ही दिन अनुपूरक बजट को रखा जाएगा तो ये माना जा रहा है कि काफी कम दिनों तक जो है ये सत्र चल सकता है। तो ऐसे में संशय ये भी बना हुआ है जिसको लेकर विपक्ष सरकार को घेरने की कोशिश कर रहा है कि सत्र की अवधि जो है वो बढ़ाया जाए और बिजनेस को जो है ज्यादा से ज्यादा जो है सदन के पटल पर जो है वो रखा जाए।
बिल्कुल जाहिर सी बात है, एक मजबूत लोकतंत्र के लिए बहुत जरूरी है मजबूत सरकार के साथ साथ मुखर विपक्ष हो। और हम देख रहे हैं कांग्रेस पिछले काफी समय से काफी आक्रामकता के साथ बड़े मुद्दों को, जन सरोकारों के मुद्दों को लगातार उठा रही है।
देखिए पूजा, ये होना भी चाहिए, क्योंकि अगर देखा जाए सदन के पटल पर जो है हमेशा ये देखा जाता है कि चाहे राज्य के विकास की बात हो या राज्य के ऐसे मुद्दे जो आ, सरकार छुपाने की कोशिश कर रही हो या नाकामयाबी जो सरकार की हो उसको जनता के बीच कैसे उजागर किया जाए, वो विपक्ष की एक बड़ी भूमिका होती है। और इसको विपक्ष को जो है सदन के अंदर उठाना भी चाहिए। और यही देखा जा रहा है कि कुछ दिनों पहले से जो है जिस प्रकार से अंकिता हत्याकांड हो, U K triple S C paper leak का मामला हो, बेरोजगारी का मुद्दा है, इन तमाम मुद्दों को लेकर जो है कांग्रेस पूरी तरीके से मुखर दिखी है, चाहे सड़कों पर हो या अन्य जगहों पर भी। अब ये माना जा रहा है कि सदन के अंदर जब आ, सदन की शुरुआत होगी तो कहीं ना कहीं हंगामेदार होने वाली है और यही स्थिति जो है सदन के अंदर भी देखने को मिलेगी पूरे तल्ख तेवरों के साथ। जिस प्रकार से हालांकि ये uttarakhand में ठंड का मौसम तो जरूर है, लेकिन विधानसभा सत्र में पूरी गर्माहट जो है विपक्ष जो है वो देखने को मिल सकती है। पूरी तेवरों के साथ, तल्ख तेवरों के साथ जो है विपक्ष जो है सरकार को घेरने।
जी चलिए, शुक्रिया उपेंद्र सिंह राणा इस खबर पर जानकारी देने के लिए। अपडेट हम लगातार आपसे लेते रहेंगे।